सो रिसेंटली बहुत सारे smartwatch ब्रांड्स उनकी affordable calling smartwatch launch कर रहे हैं तो रिसेंटली gizmore ने उनकी सबसे affordable calling smartwatch launch की है। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम इसी smartwatch को डिटेल में एक्सप्लोर करने वाले हैं, जानेंगे इसके फीचर्स, क्या इसकी प्राइस है, क्या smartwatch आपको बाय करनी चाहिए या फिर नहीं, इसके बारे में भी बात करेंगे। सो फ़र्स्ट ऑफ़ ऑल बात करें इसके डिस्प्ले की तो आपको 1.8 इंचेस का डिस्प्ले देखने मिलता है, जिसके साइड में आपको थोड़े बहुत बेजल्स भी देखने मिलते हैं। डिस्प्ले की क्वालिटी आपको ओवरऑल ठीक ठाक देखने मिलती है। ब्राइटनेस की बात करें तो 500 निट्स की ब्राइटनेस है, इंडोर कंडीशन के लिए बेस्ट है, लेकिन आउटडोर या फिर हार्ड सनलाइट में आपको थोड़ी बहुत प्रॉब्लम फेस करनी पड़ सकती है। ब्लूटूथ कॉलिंग का फीचर है और इसकी बैटरी लाइफ की बात करें तो अगर आप नॉर्मल यूज करते हैं तो फाइव टू सेवन डेज के आसपास का बैटरी बैकअप देखने को मिलता है। अगर आप कॉलिंग फीचर के साथ यूज करते हैं तो एक से दो दिन के आसपास का देखने को मिलता है। इस smartwatch का डिजाइन भी आपको ओवरऑल बहुत ही अच्छा देखने को मिलता है। बहुत ही स्लिम सी smartwatch है, जो कि इस बजट में बहुत ही अच्छी बात है। हेल्थ रिलेटेड आपको इतने सारे ट्रैकर्स देखने को मिलते हैं। हार्ट रेट मॉनिटर है, एस पी ओ टू है, स्लीप ट्रैकिंग है, इस टाइप के ट्रैकर्स आपको देखने मिलता है। स्पोर्ट्स रिलेटेड भी आपको बहुत सारे ट्रैकर्स देखने मिलता है। इस smartwatch के अंदर आपको इनबिल्ट थ्री गेम्स देखने मिलती है और इस साथ वॉइस असिस्टेंट का फीचर भी है। बहुत सारे टाइप के यूजफुल फीचर्स देखने मिलते हैं, जैसे कि smart notification, camera shutter button, weather information, इस टाइप के फीचर्स भी आपको देखने मिलता है। बहुत सारे टाइप के वॉच फेसेस है जो कि इनके ऐप के अंदर देखने मिलते हैं। इनबिल्ट smartwatch के अंदर आपको सात से आठ ही देखने मिलता है। बहुत सारे टाइप के यूटिलिटी फीचर्स जैसे कि टाइमर सेट करना, अलार्म सेट करना, इस टाइप के बहुत सारे फीचर्स देखने मिलता है। ये smartwatch आपको इन चार कलर्स के अंदर देखने मिलती है और इस smartwatch की जो डायमेंशन है आप स्क्रीन के ऊपर देख सकते हैं। इस smartwatch की वेट की बात करें तो 45 ग्राम्स के आसपास का इसका वेट है, जो कि एक ओवरऑल एक बैलेंस्ड वेट है। इसकी प्राइस की बात करें तो ग्यारह सौ रुपए इसकी लॉन्च प्राइस है और इस प्राइस के हिसाब से ये smartwatch ओवरऑल बहुत ही अच्छी smartwatch है। सो आप हजार से लेकर ग्यारह सौ रुपए के बजट में calling Smartwatch देख रहे हैं तो ये smartwatch आपके लिए बहुत ही अच्छा ऑप्शन हो सकती है। अगर आपको इसी रेंज में कोई दूसरी smartwatch चाहिए तो पेट्रॉन की तरफ से आने वाली पल्स फिट पी सिक्सटी वन ये smartwatch भी ओवरऑल एक अच्छी ऑप्शन हो सकती है। आप इन smartwatches को चेकआउट कर सकते हैं, पिन कॉमेंट के अंदर लिंक है। टिल then आज की इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं ऐसी अगली वीडियो में।